हेलो बच्चो वेलकम बैक आज हम आए हैं मेगनेटिजम एंड मेटर का लेक्चर नमबर 3 लेकर जिसमें हम आज बात करने वाले हैं कि एक बार मेगनेट क्या होता है सबको पता है और मेगनेटिक फीड लाइन्स के कुछ प्रॉपर्टीस के बारे में डिसकस करेंगे हम क्या मेगनेटिक फीड लाइन्स की कुछ प्रॉपर्टिस के लिसकर करेंगे क्या मेगनेटिक फीड लाइन सेम कंएप्ट जो आपने आपने उलेक्ट्ट्रोस्टेटिक में उलेक्ट्रिक FPS के बारे में पड़ा था डिटो आव मैग्नेटिक फीट लाइने के बारे में पढ़ेंगे कुछ कुछ हम इस chapter में पड़ चुके हैं आपको पता हो होना चाहिए कि हमारे पास एक बार मेगनेट क्या चीज होता है एक बार मेगनेट सब ने देखा होगा मैठेक ऐसा है मैटल को या ऐरन को में त्युद्ट को अट्रेक्ट करने वाला डवएब है इसके दो पोल जिसकी डाइप ओल होती है नोर्ध पौल और साउथ उसके पास उनेटक फील्ड होगी अगर मिगनेटिक is होगी तो इस Magnetic Field को रिप्रजेंट करेंगी Magnetic Field की Lines Magnetic Field Lines Electric Field तो Electric electricity तो magnet है तो Magnetic Field Lines ही Magnetic Field को रिप्रजेंट करती है तो इन Magnetic Field की property पढ़नी हुने तो अगर हम भार magnet ले या कोई भी magnet ले जिसका North और एक South Pole होता है सबको पता है यह भी पता होगा अगर मैं इस मेगनेट को बीच से काड़ देता हो तो दो मेगनेट बनेंगे तो ऐसा नहीं होगा यह नौर्थ यह साउत नहीं इसका नौर्थ साउथ इसका नौर्थ साउथ दो पोल्ष बनते हैं बच्चों वाली बात है 10 में सीख कर आये हो फिर भी जश्ट बता रहा हूं सही आदाहइड दो ऐसा नहीं नौर्थ रहे गया तो दो मैगनेट बन जेंगे नौर्थ और सौथ पोल है magnetic feed line समेशा closed loop बनाती है हम भी बना कर दिखाएंगे तुम भी देखो देखो यह रहा एक बार मेगनेट इस जिसका यह North Pole और यह South Pole तो यह क्या होगा ऐसे निकलेंगी और यह यह close loop बनाएंगी यह क्या बनाएंगी ऐसे close loop बंद होगा यह लूप इधर से निकलेंगी तो यह close ऐसे मेगनेटिक फीड लाइन समेशा पूरी बंद होते हैं अगर आपको याद होगा पर मेगनेटिक फीड लाइन स्क्लोजड लूप बनाती है सेकंड पॉइंट जो मेगनेटिक फीड लाइन से जो मेगनेटिक फीड लाइन से आउट साइड में मेगनेट के बाहर और मेगनेट के इंदर दोनों साइड में मेगनेटिक फीड लाइन मेगनेट के इंदर भी जा र नोर्थ से साुथ, नोर्थ से साुथ, नोर्थ से साूथ, भार, और अंदर होती है, साुथ से नौृत, इस बात को याद रखेंगे, magnetic field lines की direction outside the magnet north to south होती है inside the magnet south to north होती है सही है जी अगर इसकी direction पता करनी हूँ आपको किसी भी magnetic field lines की तो आप क्या करोगे tangent draw कर दोगे tangent at magnetic field lines gives direction gives direction of magnetic field at that point at that point आपको किसी point पर magnetic field की direction पता करनी है तो उस point पर यहाँ पर पता करनी है तो उस point पर इसके ओपर tangent बना दो तो यह magnetic field की direction है यह क्या हुई? magnetic field की direction हुई ठीक है यह कौन सी magnetic field अच्छा? तो यह बात करता है net magnetic field की direction क्वेशन यह कॉन सी मेगनेटिक फिल्ड देगा नेट मेगनेटिक फिल्ड की डाएक्षन देगा ठीक है ओपके तीन फॉर्ट पॉइंट रहा हमारा इसके बाद इसको अगला पॉइंट है मारा मैंगेनेटिक फिल्ड- लाइनस की प्रॉपरिज्ड बता रहा हूं चोटा ज्यादा होगी उतनी ही स्ट्रॉंगर मेगनेटिक फील्ड होगी उसकी किसकी उस बार मेगनेट की अरे यार कोई बार मेगनेट है उसमें से दो मेगनेटिक फील्ड लाइस निकलती है एक बार मेगनेट में से चार मेगनेटिक फील्ड लाइस निकलती है तो किसकी मेगनेटि फिल्ड लाइन्स उतनी ही ज्यादा मेगनेटिक उसकी प्रॉपटी उतनी ही ज्यादा उसकी मेगनेटिक फिल्ड लाइन्स में भी ऐसा ही था एक और बात दो magnetic field lines, two magnetic field lines, two magnetic field lines, do not intersect each other, do not intersect, do not intersect each other, ऐसा क्यों, electric field में भी है पड़ा था, ऐसा क्यों, दो magnetic field lines, एक दूसरे को intersect नहीं करती, हाँ दिखर हैं, इंटरसेक्ट करती, गलत बना है, पर नहीं करती, क्यों, क्योंकि अगमान लो, दो magnetic field lines, यह magnetic field lines, और यह magnetic field lines, को intersect करती, दो magnetic, तो इस point पर इस magnetic field की direction होई ऐसी, इस पर इसकी direction होई ऐसी, एक point पर दो direction नहीं हो सकती, नहीं यह मेरी बात दो डार्यक्शन साइगे देगी यह इदर को सकती नहीं हो सकती इसलिए दो मगनेटिक फीड लाइन्स आपस में इंटरसेक्ट नहीं कर सकती साहिए जी कि अगला पॉइंट यह है कि जो number of magnetic field lines है number of magnetic field lines वो directly proportion होती है पोल स्टेंथ के पिछले टॉपिंग पड़ा था इसकी पॉल स्टेंथ मैंने सम्म जैसे चार्ड क्यों मैंने स्क्राइब में ऐसे ही पोल तो होती है। जितनी सद्री जादा उतने ही उसकी पोल स्ट्रेंथ जादा सबुना इसमीं स्टेंथ पॉंइंट यौ Спिल एक से Equidistant Magnetic Field Lines represents Uniform Magnetic Field. Uniform Magnetic Field होगी, अगर Magnetic Field Lines Straight है, Parallel है और Equidistant, यह इनके बीच का Distance Equal है, यह दोनों Parallel है, यह Straight है इसका मतलब Magnetic Field Uniform है, यानि कि बड़ाबर है, हर पॉइंटों पर Magnetic Field, जितनी यहां Magnetic Field उतनी यहां, उतनी यहां, इसका मतलब है, अगर Straight होई, Parallel होई, Equidistant होई, तो मानेंगे Magnetic Field हर जगा पर Constant है, यह Uniform है, सेम डिट्टों चीज, Electric Field Lines में भी थी, उसकी वीडियो भी जाकर देख सकते हो, समझ में आ जाएगा, ठीक है यह छोटी-छोटी सी बात है, ठीक, Magnetic Field Lines के बाड़े में, बार Magnet क्या होता है, Current Caring Magnet, Current Loop, अच्छा है, यह तो सिर्फ बार Magnet की बात कर रहे हैं, से मैं ओकरनेटिक फीड, Current Loop में भी ऐसी होगी, बिल्कुल से ऩर ऐसी होगी, oof अगर मैं a current loop बना दूँँ, क्या मैं magnet की तादा बेहव करेगा, बिल्कुल गरेगा, देखो, अगर मैं a current loop बना दूँँ, यह रहाए prime loop, इसमें current जा रहा है, मान लो तो कैसे भी ऐसे जा रहा यह लो ऐसे जा रहा करंट तो यह एक मेगनेट की तरह भी यह कर रहा है बिल्कुल कर रहा है कैसे पता चलेगा अगर उपर से देखोगे इसको उपर से देखो लास्ट लेक्चर में किया था तो जिदर करंट की डिरेक्शन क्लॉक वाई दिखे तो वो जाता है साउथ पोल नीचे से देखोगे तो करंट टी प्रॉय थेक्ट वाह भी सब्सक्तोफभा नोर्थ पॉल है है तो वो हो जाएगा नोोर्थ पॉल सगय है वह क्या हो जाएगा नोर्थ पॉल ऑफ देखो इंसाइड डा मैगनेड्र 12 स्टु नॉर्थ जा रहे हैं इंसाइड दा मेगनेट साउस सोट तो अप देखोगे यहां पर डारेक्शन बनाओगे तो मेगनेटिक फिल्ड ऐसी आएगी यहां पर ऐसी यहां पर ऐसी नहीं तो इंसाइड दा मेगनेट साउस्ट तुनोर्थ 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 त क्या साउथ टू नौर्थ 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 टू उल्टा तो नकी बढ़ गया उल्टा बनका दरवाला सही है नौर्थ दो नौर्थ को तो ऐसी एक कड्रण्ट लूग की मेगने टिक भी लाएगी पेपर में पूछ सकते हैं मैं सी कॉश्चन साने वाले हैं कि बना कर देंग हैं अगले टॉपिक के साथ इसमें हम पढ़ेंगे शायद अर्थ's मेगनेटिजम की अर्थ इक मेगनेट की तरह क्यूं भिहेव करता है ठीक है जी अर्थ की मेगनेटिजम पावर कैसे आई हम बोलते हैं अर्थ के अंदर मोल्टन हैं तो मोल्टन हाई टेंपरेचर पे तो मेटल की प्रॉपर्टिस खतम हो जाती है बड़ अर्थ क्यों मेटल की सोरी मेगनेट की तरह बिहेव करता है तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक इंज्वाए करें खुश रहे और दी वेरी बेस्ट बाई बाई बच्चों